क्या अच्छे दिन आने वाले हैं? ऐसा कई निवेशकों के दिमाग में वापस से चीज़ें आ रही हैं दोस्तों, क्योंकि इस फार्मा स्टॉक के जैसे ही क्वार्टर थ्री के नंबर्स आए हैं उसके बाद से लगातार दो दिन स्टॉक में एक शानदार तेज़ी बनी रही। इतना ही नहीं दोस्तों, फ्राइडे को जब बाजार एक अनप्रेसिडेंटेड वे में गिरावट दिखा रहा था, हर एक सेक्टर दबाव की ओर था, ऐसे में ये एक ऐसा स्टॉक था दोस्तों जो बढ़ोतरी लगातार बनाए हुए था। हाँ, ऊपरी स्तरों से काफ़ी हद तक आप कह सकते हैं कि दबाव बना, ऊपरी स्तरों से सेलिंग का प्रेशर आया, लेकिन एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट से ऊपर ये स्टॉक क्लोज हुआ और यानी कि आप कह सकते हैं कि एक सपोर्ट को बचाने में कामयाब रहा, उसके ऊपर ही क्लोजिंग दी है। तो ये टेक्निकली भी काफ़ी अच्छी चीज़ देखने को मिल रही है। लेकिन एक फॉरेन ब्रोकर हाउस ने इसके जो कह सकते हैं टारगेट प्राइस है उसे कम किए हैं। तो आने वाले समय में आप क्या उम्मीद कर सकते हैं स्टॉक से, क्या उम्मीद कर सकते हैं इस पूरे के पूरे स्टॉक से? क्वार्टर थ्री के नंबर्स को डिकोड करने की कोशिश करेंगे, तमाम चीज़ों में चर्चा करेंगे। वीडियो को अंत तक देखिएगा, बहुत इन्फॉर्मेटिव, बहुत एजुकेटिव भी होगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पहली बार आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दें, वीडियो अच्छी लगती हो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो अब विदाउट वेस्टिंग सीधा लेके चलता हूँ शेयर प्राइस की तरफ। देखिए ग्लैंड फार्मा लिमिटेड, जी हाँ दोस्तों, ग्लैंड फार्मा लिमिटेड, आप देखें तो स्टॉक जो है दोस्तों लगभग एक प्रतिशत की तेज़ी दिखाया है। कितनी? लगभग एक प्रतिशत की आप देखें तेज़ी दिखाया है। बात सिर्फ इसकी नहीं है दोस्तों, अगर पिछले पाँच दिनों में हम दो दिन देखेंगे ना, आप देखें पिछले पाँच दिनों में अगर हम दो दिन देखेंगे ना, ये देखिए आज है अट्ठाईस और ये रहा देखिए पच्चीस था, और वहाँ से एक ज़बरदस्त तेज़ी में आपको ये स्टॉक दिख रहा है लगभग दो प्रतिशत के आसपास की तेज़ी, ऑलमोस्ट दो से प्रतिशत से ज़्यादा की तेज़ी ऑलमोस्ट स्टॉक दिखा चुका है दोस्तों। ठीक, तो क्या यहाँ से चीज़ें अच्छी होंगी? और इतना ही नहीं, ये जो तेरह सौ पचपन लिखा है ना, तेरह सौ पचास स्टॉक ने इसके ऊपर की क्लोजिंग दी है दोस्तों। जी हाँ, तेरह सौ पचास स्टॉक ने इसके ऊपर की क्लोजिंग दी है। तो ये एक टेक्निकली भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। लेकिन सिर्फ ये दो दिन की तेज़ी, सिर्फ ये कह सकते हैं आप, ये जो तमाम सिनेरियो दिख रहे हैं इस पॉजिटिविटी के ऊपर नहीं चले जाना है दोस्तों। आपको एक चीज़ प्लीज़ समझनी पड़ेगी कि ग्लैंड फार्मा अभी भी एक डेंजरस स्टॉक है, और मैं कह रहा हूँ डेंजरस तो वाकई में ये एक डेंजरस स्टॉक है दोस्तों। और यदि आपका मन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में है तो ग्लैंड फार्मा में मैं ये कह सकता हूँ तभी निवेश करें जब आप एक हाई रिस्क एपेटाइट रखते हो, क्योंकि अगर मैं आपके साथ लेके चलूँ क्वार्टर थ्री के नंबर को थोड़ा डिकोड करने तो आपको कुछ चीज़ें समझ में आएंगी। देखिए ये रहा नंबर, 926 करोड़ रुपए का सेल्स हुआ है और ये year on year, quarter on quarter दोनों ही सूरतों में बड़ी गिरावट है, ठीक है। जून के बाद के जो क्वार्टर में बढ़ोतरी दिखी थी वो अचानक से अब गायब होती दिखाई दे रही है, वापस से 900 करोड़ के आसपास का सेल हुआ है, ठीक है। आप देखें यहाँ पे तो जो एक्सपेंसेस हैं उस फ्रंट पे शायद आपको, आप कह सकते हैं थोड़ी सी राहत मिलती हुई दिखाई दे कि जो मटेरियल कॉस्ट है दोस्तों वो 50% से घट के अब 45% के आसपास रह गया है। एम्प्लॉय कॉस्ट में थोड़ी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, ये कुछ प्रॉब्लम है। लेकिन हाँ, जो मटेरियल कॉस्ट में एक बहुत बड़ा एक्सपेंसेस होता था उसमें राहत आना लॉन्ग टर्म के लिए थोड़ी पॉजिटिव चीज़ है दोस्तों, ठीक है। आगे है, बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की दोस्तों, तो ये 28% से बढ़ के अब 31% दिख रही है और ये एक काफ़ी हद तक पॉजिटिव चीज़ है दोस्तों। और देखिए जो टैक्स परसेंटेज है वो भी 26 से 25 हुई और जो नेट प्रॉफिट है दोस्तों वो 240 से घट करके 228 करोड़ हो गई है, जबकि आपके सेल्स में एक बड़ी गिरावट थी, लेकिन जो नेट प्रॉफिट में उतनी गिरावट नहीं आई है। और यही कारण है कि अब बाजार एक चीज़ समझ रहा है कि भाई जो भी तमाम नेगेटिविटी होनी थी, तमाम जो इश्यूज होने थे वो ऑलरेडी शेयर के शेयर प्राइस में प्राइस्ड इन हो चुके हैं। यहाँ से कोई बहुत बड़ी गिरावट होती हुई नहीं दिखाई देगी, ठीक है। ये तो बातें हो गई gland pharma की दोस्तों, लेकिन मैं ये कहूँगा कि अभी भी दोस्तों बहुत सारे इश्यूज हैं जो हमें देखने बाकी हैं, अभी बजट आना बाकी है और उसके बाद क्या होगा ये देखना पड़ेगा। gland pharma में ये कहूँगा कि जी हाँ, तमाम जो निगेटिविटी निगेटिविटी है, जो बहुत सारी निगेटिविटी है वो ऑलरेडी स्टॉक के शेयर प्राइस में प्राइस इन हो चुकी है दोस्तों। तो ये कोई जो रिजल्ट आया है ये ऑलरेडी निवेशकों का एंटिसिपेटेड था, कोई बहुत ही ज़्यादा एकदम ख़राब नहीं आएगा जो ऐसा लगे कि अरे ये तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, हमें इतना ख़राब आएगा ये पता नहीं था। तो ये चीज़ दिमाग माइंडसेट अच्छी है कि भाई ये होना था, ये मेंटली लोग प्रिपेयर थे, ठीक है। और देखिए जो फॉरेन ब्रोकरेज हाउस की मैंने बात कही थी, देखें gland pharma बर्नस्टीन इसने आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है दोस्तों, ठीक है। और टारगेट को कट करके 2036 कर दिया है। इवन जिस करंट प्राइस में ट्रेड कर रहा है वहां से ये लगभग बहुत बहुत ज़्यादा है, मोर देन 30-40% है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ से भी काफ़ी अच्छी तेज़ी आपको होती हुई दिखाई देगी। तो मैं यही कहूँगा, हाँ जो डाउन साइड है अब थोड़ा कम होते दिखाई दे रहा है। अगर बड़ी गिरावट होती भी है तो मुझे gland pharma में दोस्तों जो आप कह सकते हैं एक ग्यारह सौ रुपये तक के आसपास का, इससे ज़्यादा नीचे जाता हुआ दिखाई नहीं देता। इसके नीचे gland pharma का जाना बहुत बहुत टफ दिखता है। तमाम नेगेटिव इश्यूज, तमाम नेगेटिविटी ऑलरेडी शेयर प्राइस के प्राइस में प्राइस्ड इन हो चुकी है और यहाँ से एक बड़ी तेज़ी होते हुए मुझे दिखाई देगी। और अगर आप वाकई में एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो मुझे लगता है कि gland pharma में आप एक्यूमुलेट की स्ट्रेटजी अपनाएं, ना कि इकट्ठा कोई लमसम की। और कोई भी निवेश करें उससे पहले अपने अपने वित्तीय सलाहकार सलाह ज़रूर लीजिएगा। तो यहाँ तक जुड़े रहे, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।